हम देख रहे हैं डेली Market Review. निफ्टी और बैंक निफ्टी का परफॉर्मेंस कैसा रहा मंडे से लेके फ्राइडे के दिन, मतलब इस पांच ट्रेडिंग सेशन में, और क्या हो सकता है बड़े टाइम फ्रेम में, वो हम समझने की कोशिश करेंगे टेक्निकल चार्ट की हेल्प से। नमस्कार, मैं अजीत सिंह स्वागत करता हूं आपके चैनल Thakur Capital में। अगर देखा जाए तो निफ्टी ने एक हायर लो स्टैब्लिश करने की कोशिश की, हम लोग यहां पे चेक कर सकते हैं जिस तरीके का सिनेरियो है, मगर एक बड़े टाइम फ्रेम पे एक छोटा सा छोटा सा एक चीज हमको शंका में डालती है कि ये लोअर लोज और लोअर हाइज बन रहे हैं, ऐसा हो सकता है। यहां पे हम लोग देखें तो प्रीवियस जो हाई था 18,604, 18,604 का, उसको निफ्टी ने ब्रेक नहीं किया और एक नया लो बनाया 18,350 का। मतलब इसको हम लोग लोअर लोज कह सकते हैं, मतलब पहले जो लो बना था उससे एक नीचे और एक लो बना, मतलब प्रीवियस लो को प्रीवियस हाई को ब्रोक ब्रेक नहीं किया, हायर लोज बने। अब यहां पे देखें तो लोअर हाइज बन रहे हैं अभी, मतलब पहले जो हाई बना था अब जो हाई बना है उसके नीचे बना है। हम लोग एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके आपको समझाने की कोशिश करते हैं किस तरीके का हम लोग ये देखें तो लोअर हाइज बन रहे हैं, प्रीवियस हाई उसके नीचे एक हाई बना है। तो ये कंफर्मेशन नहीं है कि ट्रेंड कंटिन्यू रहेगा। यहां से हम लोग देखें तो बड़े टाइम फ्रेम में अगर ये ब्रेक नहीं होता तो हमको एक थोड़ा सा शंका, थोड़ा सा एक फियरफुल मार्केट बन सकता है। सबसे पहले ये ब्रेक होना चाहिए 18,600 का लेवल। तो यहाँ पे हम लोग देखें तो जो अभी सिनेरियो जो अब तरीके से चल रहा है, देखें तो गैप अप ओपनिंग रही और इस गैप अप ओपनिंग को देखा तो यहाँ पे मंडे का कैंडल ये दिखाएगा, ये समझाएगा, ये बताएगा कि इसको स्टैब्लिश है हो रहा है कि नहीं, इसको कंफर्मेशन कैंडल आ रही है कि नहीं, मतलब यहाँ पे बायर एग्रेसिव थे तो बायर सचमुच बाइंग कर रहे हैं कि नहीं नेक्स्ट कैंडल में, ये हमको समझने मिलेगा। और अगर वो वहां से बाई करते हैं तो ज्यादा से ज्यादा चांस होगा कि ये हाई ब्रेक हो सकता है, मतलब 18,360 का पहले हाई ब्रेक हो, उसके बाद 18,600 का लेवल ब्रेक हो। तो ओवरऑल देखें तो मार्केट में हमको विदाउट स्टॉप लॉस कोई भी पोजीशन क्रिएट नहीं करनी चाहिए। बात करें अभी हम लोग बड़े टाइम फ्रेम पे, तो मंथली टाइम फ्रेम पे देखें तो लास्ट मंथ में, जनवरी मंथ में एक डोजी टाइप का कैंडल प्रिंट हुआ, ना बायर विन हुए ना सेलर विन हुए। अब हम लोग बात करते हैं बैंक निफ्टी की कि बैंक निफ्टी ईएमएस पे क्या कर रहा है और प्लेन चार्ट में कैसा लग रहा है बैंक निफ्टी और बड़े टाइम फ्रेम पे बैंक निफ्टी में क्या हो सकता है, वो हम समझने की कोशिश कर रहे हैं वीकली चार्ट्स पे। अब देखें तो बैंक निफ्टी में एक अच्छा मूव हमको देखने मिल रहा है। बैंक निफ्टी ने प्रीवियस हायर लो को स्टैब्लिश किया और वापस एक हायर लो स्टैब्लिश किया है वीकली चार्ट्स पे और अप ट्रेंडिंग मूव में ट्रेड कर रहा है। तो बैंक निफ्टी का जो ट्रेड है, जो बैंक निफ्टी के जो सिग्नल्स है वो काफी क्लियर है, एक हायर लो स्टैब्लिश किया है मंथली चार्ट पे। वहीं हम लोग देखें तो बैंक निफ्टी ने जनवरी मंथ में 7% का गेन किया है और वहीं जनवरी मंथ में सिर्फ 14 पॉइंट माइनस रहा है निफ्टी और 0.08% माइनस रहा। मतलब कोई भी बाइंग सेलिंग नहीं दिखी। बाइंग निफ्टी में हमको बाइंग देखने के लिए मिली बैंकिंग शेयरों में। अब बात करते हैं हम लोग ई पे कि ई पे कैसा लग रहा है। देखें तो फाइव ई के ऊपर है निफ्टी, थर्टीन ई के ऊपर है, ट्वेंटी ई के नीचे है। अब बात करें हम लोग मंथली चार्ट पे तो मंथली चार्ट पे हर ई के ऊपर है, तो एक अच्छा संकेत है कि अभी तक हर ई के ऊपर ट्रेड कर रहा है। अब बात करते हैं हम लोग बैंक निफ्टी की। बैंक निफ्टी की बात करें तो बैंक निफ्टी अपने हर ई के ऊपर है वीकली चार्ट्स में। देखिए तो thirteen E M A, twenty E M A, five E M A, तो जो एक अच्छा संकेत है। बात करें हम लोग वीक मंथली चार्ट पे तो मंथली चार्ट पे भी हर ई एम ए के ऊपर ट्रेड कर रहा है बैंक निफ्टी, जो एक अच्छा, अच्छा संकेत है। ओवरऑल हम लोग देखें तो बैंक निफ्टी निफ्टी दोनों पॉजिटिव है, मगर जो अभी का सीने, सिनेरियो है, हमको विदाउट स्टॉप लॉस कोई भी पोजीशन क्रिएट नहीं करनी चाहिए मार्केट में। अगर हम आपको थोड़ा सा भी stock market के बारे में अपडेट कर पा रहे हैं, कुछ बता पा रहे हैं, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें इस वीडियो को अपने फ्रेंड और रिलेटिव के साथ कि वो भी stock market के मूवमेंट को बेहतर तरीके से समझ सकें। नमस्कार, धन्यवाद।